परिचए साधारन आकारों को लंबाई और चौडाई सिर्फ दो दिशाओं में बांपा जा सकता है उनमें गहराई या उंचाई नहीं होती उनमें केवल समतल धरातल, भुजाएं, कौन और शीर्ष होते हैं इन्हें दुई विम्य आकृतियां कहा जाता है जैसे वर्ग, आयत, वृत, त्री भुज, त्री विम्य आकारों में गहराई होती है इनका मापन तीन दिशाओं, लंबाई, चौडाई और उंचाई में किया जा सकता है उनमें एक से ज्यादा फलक और कई किनारे या कौर होते हैं त्री विम्य आकारों में दूई विम्य आकारों से ज्यादा कौन और शीर्ष होते हैं जैसे की घन, घनाब, बेलन, प्रिज्म, प्रामिट इत्यादी उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे दूई विम्य और त्री विम्य आकारों को पहचानना त्री विम्य आकार के विभिन द्रिश पहचानना मान चित्र की सहयता से किसी स्थान को पहचानना विभिन वस्तुओं के फलक, कौर और शीर्ष को परिभाशित करना बहु फलक और उत्तल बहु फलक को परिभाशित करना प्रिज्म के बारे में बताना प्रामिट की चर्चा करना ओयलर सूत्र का प्रयोग करना विभिन आकारों का सैयोजन अर्द गोले से घिरा हुआ एक प्रकाश स्तंभ अर्द गोले से घिरा हुआ एक शंकू उप्रोक्त आकार विभिन आकारों का सैयोजन है हम इन आकारों का प्रयोग अपने दैनिक जीवन में करते हैं त्री विमिय यानि थ्रीडी आकारों के द्रिश्य हम एक त्री विमिय संसार में रहते हैं आप जिस किसी भी वस्तू को देख या छू सकते हैं उसमें तीन विमिय होती हैं और उनका मापन लंबाई, चौडाई और उंचाई में किया जा सकता है उधारन आप जिस कमरे में बैठे हैं उसे तीन विमाओं में दर्शाया जा सकता है आप जिस मौनिटर पर देख रहे हैं, उसमें तीन विमाए हैं एक पांसे के विभिन द्रिश्चे, पार्श्व द्रिश्चे, उपर से द्रिश्चे, सामने से द्रिश्चे एक कार के विभिन द्रिश्य, पार्श्व द्रिश्य, उपर से द्रिश्य, सामने से द्रिश्य अपने आसपास के स्थान का प्रती चित्रन करना सामानने तोर पर मानचित्र का प्रयोग किसी विशेश स्थान, नदी, पहाड इत्यादी का स्थान बताने के लिए करते हैं मानचित्र चित्र से अलग होता है इस मानचित्र द्वारा यह जानना बहुत कठिन है कि राधा के घर से कौन सा स्थान पास है हम वृत्तों के बीच की दूरी को नहीं जानते, अताहा सूचना का अभाव है, इसलिए हम प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकते यहां मान्चित्र रवी द्वारा खीचा गया है, रवी ने विभिन सीमा चिन्हों के लिए विभिन संकेतों का प्रयोग किया है लंबे रेखा खंड लंबी दूरी के लिए खीचे गए हैं और छोटे रेखा खंड छोटी दूरी के लिए खीचे गए हैं उसने मान्चित्र को पैमाने की सहायता से खीचा है संकेतों और दूरी के उलेक से हमें मानचित्र को पढ़ने में सहायता मिलती है मानचित्र में वास्तविक दूरी एक सेंटी मीटर या एक मिली मीटर है इस कार्थ है कि यदि कोई मानचित्र खीशता है तो उसे यह तै करना होगा कि उस मानचित्र में एक सेंटी मीटर की दूरी एक निश्चित दूरी जैसे एक किलो मीटर या दस किलो मीटर को व्यक्त करेगी अलग-अलग मांचित्रों में ये पैमाना परिवर्टित हो सकता है लेकिन एक ही मांचित्र में यहन नहीं बदल सकता फलक, किनारे और शीर्ष फलक, किसी ठोस के बहु भुचिये शित्र को फलक कहते हैं किनारे, वहरेखा खंड जिसके अनुदिश दो फलक मिलते हैं शीर्ष, वहबिंदु जहां तीन या ज्यादा फलक मिलते हैं बहु फलक ऐसे त्रीविमिय आकार जिनके फलक बहु भुज़ों उन्हें बहु फलक यानि पॉलेडरॉन कहते हैं यह ग्रीक शबदों पॉली यानि बहुत और हेडरॉन यानि फलक से बना है अता, बहु फलक एक त्रीविमिय वस्तु होता है जिसमें कई फलक होते हैं उधारण, घन के फलक वर्ग होते हैं, आयताकार प्रिस्म के फलक आयताकार होते हैं, बहु फलक, त्रीभुजाकार प्रिस्म, घनाप, अश्ट फलक, आबहु फलक, वह ठोस जिनका वक्र प्रिष्ठ बहु फलक नहीं है, उधारण है, बेलन, शंकू, गोला, उत्तल बहु फलक यदि किसी बहु फलक के प्रिष्ट के दो बिंदों फलक, शीर्ष और किनारे को मिलाने वाला रेका खंड प्रिष्ट पर इस्थित हो और स्वैम को कारता ना हो उसे उत्तल बहु फलक कहते हैं हम जानते हैं कि किसी बहु फुझ के किनी दो शीर्षों को मिलाने वाला रेका खंड बहु फुझ पर इस्थित नहीं हो तो उसे उत्तल बहु फुझ नहीं कहते हैं इसी प्रकार हम बहु फलक को परिभाशित कर सकते हैं नीचे दिये गए उधारण उत्तल बहु फलक नहीं है, बहु फलक जो उत्तल बहु फलक नहीं है, छोटा तारकित द्वादश फलक, बड़ा विंश फलक, बड़ा द्वादश फलक. सम उत्तल बहु फलक वह ठोस जो उत्तल हो और जिसका फलक किनारे और कोण के समनु रूप हो, उसे सम उत्तल बहु फलक कहते हैं, चतुश फलक, घन, अश्ट फलक, द्वादश फलक और विंश फलक जैसे ठोस सम उत्तर बहु फलक के उधारण हैं, सम अश्ट फलक, एक अश्ट भुज जिसके प्रिष्ठ आट सम बहु त्रिभुज हों, प्रिस्म एक विशेश प्रकार का बहु फलक होता है, इसके दो सिरे होते हैं, जो एक की ही आकार और आमाप के होते हैं, ये सिरे एक दूसरे के समानतर होते हैं, और आयत से विभाजित होते हैं, किसी प्रिज्म का नाम उसके आधार के आकार के अनुसार रखा जाता है। उधारण के लिए प्रिज्म ABCDE और ABCDE के आधार समान बहुबुच हैं जो एक दूसरे के समानतर हैं। इसके प्रिज्ट हैं आयत A, A, B, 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 C, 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 D, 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 E, E, और E, E, A, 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 B, B, C, C, इत्यादी पाश्व किनारे हैं। प्रिज्म को उनके आधार के अनुसार परिभाशित करते हैं। त्रिभुजाकार प्रिज्म वह प्रिज्म जो दो त्रिभुजाकार आधारों और तीन आयताकार प्रिष्टों से बना हो। पंच भुजिये प्रिज्म यदि किसी प्रिज्म का आधार पंच भुज हो तो उस प्रिज्म को पंच भुजिये प्रिज्म कहते हैं। किसी प्रिज्म के पाश्व किनारे आधार के लंबवत हो तो उसे सम प्रिज्म कहते हैं। और ऐसा ना हो तो उसे असम प्रिज्म कहते है प्रामिड एक ऐसा ठोसा कार जिसका आधार एक बहु भुजो और जिसके प्रिष्ठ तिरिभुजाकार हों तथा एक ही शीर्ष पर मिलते हों कुछ प्रामिडों का आधार वर्ग होता है जैसे मिश्र के प्रामिड ऐसे प्रामिड को वर्गाकार प्रामिड कहते हैं तिरिभुजाकार प्रामिड को चतुष फलक कहते हैं प्रामिडों को उनके आधार के अनुसार वर्गी कृत करते हैं तिरिभुजाकार प्रामिड चतुष फलक यदी किसी प्रामिट का आधार तुरिभुजाकार हो तो उसे चतुषभलक कहते हैं वर्गाकार प्रामिट यदी प्रामिट का आधार वर्ग हो तो उसे वर्गाकार प्रामिट कहते हैं शटकोन ये प्रामिट वह प्रामिट जिसका आधार शटकोन हो सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोरा है त्री विमिय आकारों को लंबाई और चोड़ाई में मापा जाता है भिन भिन रूप में दिखाई दे सकती हैं वह रेखा खंड जिसके अनुदिश फलक एक दूसरे को काड़ते हैं वह एक किनारा होती है वह बिंदू जहां तीन या ज्यादा फलक मिलते हैं उसे शीर्ष कहते हैं एक त्री विमिय आकरिती जिसके फलक बहु भुजों उसे बहु फलक कहते हैं प्रिज्म और प्रामिड दोनों का नामकरण उनके आधार के अनुसार होता है Euler का सूत्र है F जमावी घटा E बराबर दो जहां F फलक की संख्या, V शीर्षों की संख्या और E किनारों की संख्या को प्रदाशित करता है यह संबंध किसी भी बहु फलक के लिए सत्य है